Welcome back my YouTube channel. हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करेंगे आर एस टू हंड्रेड के अंदर कूलेंट को हम लोग रीफिल कैसे किया जाता है, रीफिल करने के लिए क्या क्या प्रोसेस होता है, क्या इसके एस ओ पी है, तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो इस वक्त जो आप बोल्ट खोल रहे हैं, देख रहे हैं, ये एयर बोल्ट है, ठीक है। तो जब भी हम लोग कूलेंट को डालना या निकालना होता है, सबसे पहले हमें क्या करना है कि एयर का बोल्ट इसका खोल लेना है, ठीक है, ताकि कूलेंट हम लोग डालें तो अच्छे से कूलेंट चला जाए और निकाले तो कूलेंट अच्छी तरह से निकला है, ठीक है। ये रहा इसका रेडिएटर का फिंस, जो कि बिल्कुल सही है, टेढ़ा टेढ़ा वगैरह नहीं है, टूटा डैमेज कहीं से नहीं। अगर आप कूलेंट डाल रहे हैं तो सबसे पहले चेक कर लीजिए कि इसका फिंस वगैरह जो है टेढ़ा या डैमेज कहीं से लीकेज वगैरह ना हो। देख लीजिए एकदम फ्रेश इसका फिंस। तब हम लोग इसमें कूलेंट डालेंगे। कूलेंट इसमें कौन पड़ता है? कूलेंट इसमें bajaj पड़ता है, bajaj का कूलेक्स। ये रहा bajaj का कूलेक्स, ठीक है। इसमें एक लीटर है जो कि सात सौ पचास एम एल पड़ेगा रेडिएटर में और दो सौ पचास एम एल पड़ेगा रिजर्व बॉक्स में। तो हम लोग कूलेंट डालेंगे। इसका कूलेंट डालने का सही एस ओ पी का ये भी जान लीजिए आप। जब भी हम लोग कूलेंट को डालेंगे तो कूलेंट को डालते वक्त क्या करना है हमें कि जो एयर बोल्ट है उसकी तरफ जाना है और उधर ध्यान देना है कि हमारा जब भी है कूलेंट डालें हम लोग तो कूलेंट वो वापस गिरने लगेगा, ठीक है। जैसे ही वापस गिरेगा तो उसको हम लोग साइड स्टैंड पे करेंगे और साइड स्टैंड पे करने के बाद कूलेंट को जब कूलेंट गिरने लगेगा साइड स्टैंड पे, तो हाँ ध्यान रखिए जब भी कूलेंट डालेंगे तो उसको हम लोग को साइड स्टैंड पर रखना बहुत ज़रूरी है। साइड स्टैंड रखना इसलिए ज़रूरी कि साइड स्टैंड पर अगर हम लोग नहीं रखेंगे, मेन स्टैंड पे लगा कर अगर हम लोग कूलेंट को डालते हैं गाड़ी में तो कूलेंट क्या है कि पूरा रेडिएटर में भर जाएगा, ठीक है। तो जब रेडिएटर में भर जाएगा और जब कूलेंट का टेम्परेचर हो जाएगा हाई तो कूलेंट अपने आप पूरी तरह से बाहर फेंक देगा। जैसे ही टेम्परेचर हाई हो जाएगा वो कूलेंट बाहर फेंक देगा, ठीक है। तो जब भी हम लोग कूलेंट डालेंगे, देख रहे हैं जैसे इसमें कूलेंट आने लगा, ठीक है। तो अब हम लोग गाड़ी को क्या करेंगे, साइड स्टैंड पे। तो आप देख लीजिए हम लोग इसको साइड स्टैंड पे डाल देंगे। साइड स्टैंड डालने के बाद जो भी कूलेंट रहेगा वो पूरा बाहर आ जाएगा। बाहर आने के बाद हम लोग फिर इसमें इसको सील करेंगे। तो जब आपको ध्यान रहे कि जब भी आप कूलेंट डाल रहे हैं तो जैसा ही कूलेंट बाहर गिरने लगे फिर इसको हम लोग क्या करेंगे, एयर बोल्ट को हम लोग टाइट कर देंगे। एयर बोल्ट को टाइट करने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, गाड़ी को सेंटर स्टैंड पे करेंगे, ठीक है। सेंटर स्टैंड पे करने के बाद हम लोग रेडिएटर की तरफ जाएंगे और रेडिएटर कैप को चेक करेंगे, ठीक है, जहाँ से हम लोग कूलेंट को डालते हैं, ठीक है। देख लीजिए गाड़ी साइड स्टैंड पे है और हम लोग एयर बोल्ट को टाइट कर देंगे। ये इसलिए ज़रूरी होता है कि जितना भी रेडिएटर में एयर या बबल्स हो उसका ब्रीदिंग हो जाए, मतलब वो सांस ले ले, जितना भी उसके अंदर एयर है वो सारा एयर बोल्ट के जरिए और कूलेंट के जरिए वो बाहर निकल जाए, ठीक है। अगर ऐसा हम लोग नहीं करते हैं तो जब गाड़ी ओवर हीट होगा हमारा तो कूलेंट बाहर फेंक देगा। तो देख लीजिए रेडिएटर अभी आपको खाली दिख रहा है, ठीक है, गाड़ी खाली दिख रहा है अभी वो सेंटर साइड स्टैंड पे। अभी हम लोग गाड़ी को सीधा करेंगे जैसे ही, तो हमारा कूलेंट जो लेफ्ट साइड में पूरा तरह से भरा था, देखिए अभी आ रहा है, ऊपर आ रहा है, ठीक है, ये हम लोग को भरा दिख रहा है, ठीक है। तो यही इसीलिए ज़रूरी होता है कूलेंट को हम लोग साइड स्टैंड पे डालें, ठीक है।
कभी भी सेंटर स्टैंड पर करके आप डालेंगे कूलेंट को तो सेंटर स्टैंड करके डालने पर क्या होता है कि कूलेंट पूरी तरह से ऊपर तक भर जाएगा, ऊपर तक भर जाएगा और रेडिएटर में ज़रा सा भी स्पेस नहीं होगा। तो जैसे ही कूलेंट का टेम्परेचर बॉइलिंग पॉइंट तक आएगा, वो वो क्या करेगा, उसको जगह नहीं मिलेगा और वो क्या करेगा, वो बाहर फेंक देगा, ठीक है, बाहर फेंक देगा। या फिर अगर बाहर कहीं भी हर चीज़ चौक रहा तो आप देखेंगे कि इस पर भी लिखा हुआ है नोवर नेवर ओपन ओपन हॉट, ठीक है, मतलब गर्म है तो इसको मत खोलिए। और इसका भी प्रेशर है, ठीक है, इसका प्रेशर है आपका 1.4 बार का, ठीक है। तो ये बार इतना तक सह सकता है। अगर इसके इसके ऊपर ज़्यादा हुआ तो ये क्या हुआ, कैप बाहर की तरफ फेंक देगा, ठीक है। तो कैप लगाते वक्त भी आप लोग ध्यान दीजिए कि कैप जब हम लगा रहे हैं तो कैप हमारा पूरी तरह से लॉक हो, ठीक है, मतलब पूरी तरह से जिसका जितना भी उसका हाफ सर्कल है, मतलब एक, एक सौ साठ डिग्री वो घूम रहा है नहीं घूम रहा है, ठीक है, 160 डिग्री पूरा वो घूमेगा ढक्कन है, फिर जाके वो लॉक हो जाएगा। तो आपको ध्यान देना है कि जब भी हम कूलेंट कैप को पैक कर रहे हैं तो पूरी तरह से लॉक तक वो पैक हो जाए, ठीक है। बाकी हम लोग कूलेंट वूलेंट डाल दिए हैं, ठीक है। तो ये इसका सही एस ओ पी। इसी तरह से अगर आप कूलेंट को डालेंगे तो आपको कभी भी कूलेंट लीकेज या बाहर फेंकना या गाड़ी का हेड पैकिंग का, का डैमेज हो जाना या पंप सील का डैमेज हो जाना, ये आपको कभी नहीं मिलेगा। इसी तरह से आप कूलेंट को डालते हैं, ठीक है। तो बाकी जो कूलेंट बचा है हम लोग उसको रिजर्व बॉक्स में डाल देंगे। और आर एस का रिजर्व बॉक्स आप समझ ही सकते हैं, काफ़ी मेजर होता है, साला दिखता नहीं है। मैक्सिमम मिनिमम देख लीजिए, ये हम लोग डाल दिए। और आपको जितना भी कूलेंट, जैसे कि जो भी गाड़ियां हैं, चाहे वो आर एस हो, डोमिनोर हो, एन एस हो, कोई भी गाड़ी हो, सब में इसी तरह से कूलेंट पड़ता है। Thank you so much. तो हमारे चैनल पे आप जुड़िए और सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और जो कोई भी चीज़ का भी अगर आवश्यकता पड़े तो हमें आप कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो बनाइए।